नमस्कार, आप देख रहे हैं Pratapgarh Blogs, हमें राम कैलाश यादव। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाला हूं 500 मुर्गी बच्चे का अगर हम पालन करते हैं तो हमें कितने रुपए की कमाई होगी। तो आप देख सकते हैं इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी है और इस फार्म पर जो है अगर हम जो है 30 दिन में कितने रुपए हमें कमाई हो सकती है और बच्चे का वज़न क्या होगा गर्मी के सीज़न में। अगर हम 30 दिन तक बच्चे पालते हैं मुर्गी के चूजे तो 30 दिन के अंदर वज़न कितना होगा गर्मी और ठंडी के सीज़न में, और 500 बच्चे में टोटल खर्च कितना पड़ जाएगा। अगर 100 बच्चे हम डालते हैं अपने फार्म पर तब कितना खर्च पड़ता है 30 दिन में, और इसमें 30 दिन के अंदर हमें कमाई कितनी हो सकती है, इनकम कितनी हो सकती है, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप भी छोटे से फार्म खोलना चाहते हैं, बिल्कुल छोटे से शुरुआत करना चाहते हैं, 100 बच्चे या 500 बच्चे, तो आपके लिए वीडियो काफ़ी जो है हेल्पफुल रहेगा। आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि कितना जो है इसमें मुनाफा है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें। अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट ज़रूर करें। तो किसान भाइयों, अगर आप भी मुर्गी पालन करना चाहते हैं, जो poultry farming, ये जो है बॉयलर मुर्गी फार्म है, तो सबसे पहले किसान भाई आपको क्या करना है, अगर आप मुर्गी पालन करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको किसी अन्य मुर्गी फार्म पर जा कर के जानकारी लेना अति आवश्यक है। आपको उसमें दाना कब देना है, दवा कब देना है, कौन सा दाना दिया जाता है और पानी कैसे देना है, कौन सी पानी दवा में, पानी में कौन सी दवा मिलाया जाता है, इनकी टॉनिक कौन सी देना है, सर्दी होने पर कौन सा दवा दिया जाता है, और पेट ख़राब हो जाता है, पतली टट्टी करने लगती हैं, तब कौन सी दवा देना है। तो आपको जो poultry farm आपके नज़दीक में है वहाँ आपको 8 से 10 दिन 15 दिन तक समय देना होगा और वहाँ पर आपको सीखना है। सीखने से क्या है, आपको ठीक रहेगा, आपको नुकसान नहीं जाएगा, आपको भरपूर जानी जानकारी होगी। हमें भूसी जो है, राइस मिल की भूसी कितनी मात्रा में डालना है, कितनी दूरी में कितना मात्रा डालना चाहिए, इसकी भी हमें जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद ही जो है हम poultry farm या बच्चा डालने का काम कर सकते हैं। सबसे पहले आपको सभी चीज़ों का जानकारी लेना बहुत ज़रूरी है। जब आप जानकारी ले लेते हैं उसके बाद आप स्टार्ट कर सकते हैं। अगर हम इस poultry farm की बात करते हैं तो इसकी अगर हम लंबाई की बात करें तो इसका लंबाई किसान भाइयों लगभग इक्यावन फीट है लंबाई, लंबान इसका इक्यावन फीट है और चौड़ाई की बात किया जाए तो बारह फीट चौड़ाई है। और इसकी जो कैपेसिटी है बच्चा रखने की, तो जो बच्चा रखने की कैपेसिटी होती है, इसका बच्चा रखने की कैपेसिटी की अगर हम बात करें तो 600 बच्चे का है, लेकिन इसमें 500 बच्चे ही आएंगे। कारण क्या है कि हमें इसके जहाँ पर हम आप देख पाएंगे हम बैठे हैं वहाँ पर जो है आ, हमें दाना भी रखना होता है, अपना खाट भी रखना होता है, वहीं सोना होता है, वहीं लेटना होता है। इसके लिए वहाँ जो है हमें कुछ जगह छूट जाती है, जिसके कारण जो है अगर इतना है आप बना लेते हैं इक्यावन फीट चौड़ाई, इक्यावन फीट लंबाई और बारह फीट चौड़ाई, तो बहुत ही आराम से दाना भी रख सकते हैं, आप रह भी सकते हैं उसमें। और साथ ही साथ उसमें आपके 500 बच्चे बहुत आराम से आ जाएंगे। अगर हम किसान भाई बात करते हैं कि 500 बच्चे जैसे ख़रीदा जाता है तो कितने रुपए में इसका चूजा मिलता है, तो इसकी भी आपको जानकारी होना चाहिए। हमें कौन से चूजा खरीदना है जिसका वेट जल्दी बढ़े, क्योंकि इसमें भी कई क्वालिटी होती हैं, उस क्वालिटी की भी आपको जानकारी लेना होगा। तो इसमें अगर हम बच्चे की बात करें तो इसका बच्चे की जो कीमत है हमेशा घटता और बढ़ता रहता है। ये जो बच्चा यहाँ पर लाया गया है ये तेरह रुपया में एक चूजे खरीद कर लाए थे और ऐसे में रेट घटता बढ़ता रहता है। जो भी किसान ने जानकारी दिया कि हम तैंतीस रुपया, पैंतीस रुपया, यहाँ तक कि उनतालीस रुपये में भी पर बच्चा कीमत जा सकता है, इतना तक वो बच्चा खरीदे हैं, यानी कीमत इसका घटता बढ़ता रहेगा। जो भी आप चूजे खरीदेंगे कोई फिक्स रेट नहीं रहता। अगर हम किसान भाई बात करेंगे तीस दिन के अंदर जो है इनका वज़न कितना होता होगा। अगर तीस दिन तक आप इसको पालन करते हैं तो वज़न की अगर बात किया जाए तो गर्मी का सीज़न है तो तीस दिन में एक किलो तीन सौ ग्राम या एक किलो चार सौ ग्राम के लगभग हो सकता है गर्मी के सीज़न में। अगर ठंड के सीज़न की बात किया जाए तो ठंड के सीज़न में लगभग एक किलो छः सौ या एक किलो सात सौ ग्राम तक इसका वज़न जा सकता है। और किसान भाइयों अगर हम बात कर लेते हैं कि इसमें लगभग जैसे 500 बच्चा हम डाल दिए हैं तो टोटल खर्च कितना पड़ जाएगा। अगर किसान भाई आप 500 बच्चे डाल देते हैं इसमें लगभग आपका खर्च साठ हज़ार रुपये तक पड़ेगा तीस दिन के अंदर। अगर तीस दिन के अंदर आप बिक्री कर देते हैं, तीस दिन तक इसके पालन करते हैं तो लगभग साठ हज़ार रुपया खर्च पड़ जाएगा। अगर वहीं हम बात कर लेते हैं सौ बच्चे में कितना खर्च पड़ जाएगा, ये पाँच सौ बच्चे का है साठ हज़ार रुपया। अगर आप सौ बच्चे का पालन करते हैं तो वहाँ सौ बच्चे पालन के लिए आपका लगभग बारह हज़ार सौ, सौ बच्चे पे लगभग बारह हज़ार रुपया खर्च हो जाता है, क्योंकि उसमें खर्च इतना लग जाएगा। जो उसमें दवा होगा, अपना खुद से, ये जो भी फार्म है खुद से फार्म किया गया है, अपना पर्सनल फार्म किया गया है, इसमें किसी को जो है लेना देना नहीं है। जो भी बच्चा यहाँ पर डाला गया है पर्सनल खुद का है, हर चीज़ अपने से ही कर रहे हैं, दाना लाना, दवा, जो बच्चा सब अपने पैसे से ला रहे हैं। तो इस तरह से किसान भाई अपना जो खर्च होगा, सौ बच्चे अगर पालन किए हैं तो बारह हज़ार लगभग होगा, और अगर हम पाँच सौ बच्चे डालते हैं तो लगभग साठ हज़ार रुपये तक खर्च हो जाएगा। अगर यही हम बात करते हैं कि हम पाँच सौ बच्चे अगर डाल दिए हैं तो हमें इसमें मिलेगा कितना, मेन बात यह है हमें मिलेगा कितना। तो देखिए किसान भाई, अगर पाँच सौ बच्चे आप डाल दिए हैं, आपका साठ हज़ार रुपया खर्च हो रहा है तीस दिन में। अगर हम यही बिक्री करते हैं तो हमें मिलेगा कितना, तो इसमें रेट ऊपर निर्भर होता है, जिस तरह से रेट होगा उसके हिसाब से आपको कमाई होगी। जिसमें से अगर बात किया जाए तो 500 बच्चे में से लगभग आप इसमें दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, यहाँ तक के बीस हज़ार रुपये तक के कमाई कर सकते हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि धंधा है, बिजनेस है, रेट घट जाता है, बढ़ जाता है, लेकिन अगर मिनिमम हम बात करें इसकी कमाई का तो दस हज़ार से लेकर के पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार तक भी आप कमा सकते हैं। अगर इसका रेट ज़्यादा रहे तो इतना कमाएंगे, अगर कम रहेगा तो दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, तो रेट ऊपर भी निर्भर होता है। तो हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।